Good morning kids, today we will learn Hindi subject, take out your Hindi book and open page number 47 In previous class we learned दिर्गहों की मात्रा हमने previous class में दिर्गहों की मात्रा पढ़ाया आज हम लोग दिर्गहों की मात्रा से वाक्य बना कर पढ़ना सिखेंगे तो page number 47 में आपको दिख रहे हैं यहाँ पे वाक्य बने वे हैं उसे हम पढ़ेंगे स्टार्टिंग से रा में आ की मत्रा रा जा में दिर्गहों जू राजू दा में दिर्गहों दू ध दूद राजू दूद पा में दिर्गही पी वा पा में दिर्गहों पू रा में दिर्गही डी पूरी खा राजू दूद पी वा पूरी खा आपको ऐसा ही पढ़ना है फूल फूल ला सूत सूत की माला बना धूल धूल का फूल फूल बन खून खून मत बहा चूहा मत बहगा जूल जूल कर घर आया भूसा भूसा ला जूता जूता पहन बाजार बाजार जा मूली ला रामू उठ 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 सूरज उग गया आलू भीला भालू वाला आया भालू वाला आया भालू का नाच दिखाया भालू का नाच दिखाया चू चाकू मत उठा ऐसे आपको रिड करना है अब हम लोग पीछे पेज में आएंगे पेज नमबर 48 उ की मात्रा का अभ्यास हम लोग दिर्गव की मात्रा का अभ्यास सिखेंगे यहाँ चित्र देखकर शब्दों को पूरा करो आपको यहाँ कुछ चित्र दिख रहे है चित्र में जो यहाँ नीचे लिखा हुआ है वह आधे अधूरे शब्द है आपको चित्र देखना है और उस शब्द को पूरा करना है तो आपको यहाँ क्या दिख रहा है सूरज तो सूरज क्या से लिखते है सा में दिर्गव सू सूरज सूरज फिर क्या दिख रहा है कबूतर क, बा में दिर्गव, बू, कबूतर, फिर तराजू, तरा, जा में दिर्गव, जू, तराजू, तरबूज, तर, बा में दिर्गव, बू, ज, तरबूज, भालू, भ, भामेया की मत्रप भाल, ला में दिर्गव, लू, बालू, चूहा चा में दिर्गोव चूहा में आकी मात्रा हा चूहा आपको या सही चित्र देखना है और शब्द को पूरा करना है अब नीचे आते हैं दिर्गोव की मात्रा लगाकर शही शब्द बनाए आपको इसमें दिर्गव की मात्रा लगाना सभी में और सही सब्द बनाना है यहाँ फल लिखा हुआ तो आपको इसको बनाना है फूल फा में दिर्गव फूल फूल जला जूला बबल बबल ब बूल खजर खजूर खुसब खुशबू नाकन ना खुण नाकून अमरद अमरूद मजदर मजदूर खबसरत खुबसूरत खुबसूरत यह हो गया हमारा कम्प्लेट हमने हर्षव और दिर्गव दोनों की मात्रा को पूरा कम्प्लीट कर लिया है लेकिन हम हर्षव और दिर्गव किस वैंजन में लगाएंगे वह हमें समझना है जैसे हर्षव जहां लगाते हैं जिस वैंजन में हम उसे धीरे से पुकारते हैं छोटे समय में के लिए पुकारते हैं जैसे हम लिखते हैं पुल हम लोग पुल बोलें तो पु में हर्षव लगा तो दिरे से बोलें पुल बस छोटे समय के लिए और जहां फूल बोलेंगे फूल तो फूल में उचारन भी तेज हुआ और समय भी ज़्यादा जिसको हम लोग थोड़ा समय के लिए खीच के बोलेंगा फूल और यहाँ पूल तो जो समय खीचाता है उसमें दिर्गवू लगता है ठीक है तो जैसे शब्द में कुछ सब्द ले ले जैसे खुशबू और जुगनू दोनों में दोनों मात्रा लगा जैसे खुश में लगा हर्षो खुशबू देखिए बू में हम लोग मात्रा को जोर से पढ़ रहे है जुगनू जुगनू नू में जोर से पढ़ रहे है मतलब यह दिर्गवू और जहाँ धीरे से पढ़ रहे हैं कम समय के लिए वो हर्षो आप समझ गयो होंगे न हर्षो और दिर्गो यह बस एक्जामपल के लिए आपको नोटबुक में नहीं लिखना है ओके थैंक यू